हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की इस वीडियो में हम आपको tesla कंपनी से जुड़े पांच ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताने वाले हैं जिन्हें आपने शायद ही पहले कभी सुना हो। tesla कंपनी अमेरिका देश की इलेक्ट्रिक व्हीकल निर्माता कंपनी है। वाहन निर्माण की दुनिया में tesla कंपनी एक बड़ा नाम बन चुका है। tesla कंपनी ने इलेक्ट्रिक कारों का निर्माण कर पूरी तरह से इलेक्ट्रिक से चलने वाली कार के इस सपने को साकार किया है। tesla कंपनी का उद्देश्य सौर ऊर्जा और इलेक्ट्रिक व्हीकल का दुनिया भर में कारोबार करना है और साथ ही लोगों को सुविधा भी उपलब्ध कराना है। 2003 में स्थापना के बाद से tesla ने अपनी बेहतरीन कारों को अधिक किफायती बनाने के लिए एक लंबा सफर तय किया है। आज हम आपको tesla कंपनी से जुड़े पांच ऐसे रोचक तथ्य बताने वाले हैं जो शायद कम ही लोग जानते हैं। नंबर वन, tesla की स्थापना किसने की? कई लोगों का मानना है कि tesla कंपनी और उनकी कारों को अरबपति एलन मस्क ने बनाया है। हालांकि ऐसा नहीं है। कंपनी की स्थापना 2003 में एरिक एबरहार्ड और मार्क टारपेनिंग ने की थी। एलन मस्क फरवरी 2004 में tesla के चेयरमैन के रूप में निदेशक बोर्ड में शामिल हुए और बाद में कंपनी के सीईओ बने। tesla car के आविष्कारक nikola tesla को श्रद्धांजलि देने के लिए कंपनी का नाम tesla पड़ा। नंबर टू, tesla ने बनाई दुनिया की सबसे तेज चलने वाली इलेक्ट्रिक कार। नवंबर 2017 में पेश हुई tesla की रोडस्टर कार दुनिया की सबसे तेज चलने वाली इलेक्ट्रिक कार है। tesla का यह मॉडल केवल 1.9 सेकंड में 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकती है। यह 400 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की टॉप स्पीड से चल सकती है और एक बार चार्ज करने पर नौ सौ पैंसठ किलोमीटर की शानदार रेंज प्रदान कर सकती है। प्रदर्शन में सबसे तेज इलेक्ट्रिक कार tesla roadster को 2020 में लॉन्च किया गया था। नंबर थ्री, tesla ने ही बनाई है दुनिया की सबसे सुरक्षित कार। tesla का मॉडल एस सबसे ज्यादा फीचर वाली कारों में से एक है। सड़क पर सबसे कम फिसलने वाली कार का रिकॉर्ड भी इसी कार के नाम है और इस कार में सबसे बड़ा पेनोरामिक सनरूफ भी उपलब्ध है। नॉर्मल सनरूफ के मुकाबले पेनोरामिक सनरूफ ज्यादा बड़ी होती है। साइज में बड़ी होने के कारण पेनोरामिक सनरूफ से ज्यादा बेहतर व्यू मिलता है, जबकि नॉर्मल सनरूफ में उतना अच्छा व्यू नहीं मिल पाता। इसके अलावा पेनोरामिक सनरूफ से कार में ज्यादा रोशनी आती है क्योंकि इसका गिलास नॉर्मल सनरूफ वाले गिलास से ज्यादा बड़ा होता है। बहुत कम ही लोग जानते हैं कि मॉडल एस को अपने नीचे कुचलने में national highway traffic safety administration की roof crash resistance testing machine वास्तव में टूट गई थी। आसान भाषा में हम कह सकते हैं कि इसे एक टैंक की तरह बनाया गया है। नंबर फोर, tesla car में है सबसे बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम। वर्तमान में लगभग सभी कारें smartphone, SIM card support, wireless charging और कई कनेक्टिविटी सपोर्ट जैसी सुविधाओं के साथ आ रही हैं। लेकिन आपको बता दें कि किस कार का इंफोटेनमेंट सिस्टम सबसे बड़ा है। यदि आप नहीं जानते तो इसका उत्तर है tesla model s. इस बेहतरीन पालकी में बड़े केबिन के साथ 17 इंच टच स्क्रीन पैनल उपलब्ध है जो ड्राइविंग, नेविगेशन, संगीत और जरूरत की हर चीजों के लिए आपके कंट्रोल पैनल के रूप में कार्य करता है। नंबर फाइव, डॉग मोड के साथ आती हैं tesla कारें। tesla ने कुछ समय पहले अपनी कारों में एक नया डॉग मोड पेश किया था। इससे आप दूर रहने के दौरान अपने कुत्ते को आराम से रखने के लिए कार के केबिन का तापमान निर्धारित कर सकते हैं। इस मोड में इंफोटेनमेंट स्क्रीन आसपास गुजर रहे लोगों को एक संदेश भी प्रसारित करती है, जिससे उन्हें पता चल सकता है कि कार में मौजूद पालतू जानवर सुरक्षित है। इस फीचर में कूलिंग और हीटिंग दोनों मोड शामिल हैं।
सो गाइस, ये थे tesla कंपनी से जुड़े पांच ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।